नमस्कार दोस्तों, मैं विकास कुमार, fitness ट्रेनर। मैं आपको आज कुछ ऐसी गलतियाँ बताने वाला हूँ जो जिम के अंदर बिगनर्स या न्यू स्टूडेंट या इवन पुराने बच्चे भी मैंने ऐसे काफ़ी देखे हैं जो जिम के अंदर आके सबसे बड़ी गलतियाँ करते हैं और उनको उसकी वजह से इंजरीज होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। फिर बोलते हैं, सर मुझे यहाँ पेन हो रहा है, मुझे यहाँ पेन हो रहा है। तो उसका सबसे बड़ा रीज़न है warm up ना करना। warm up ना करने की वजह से हमारी बॉडी में इंजरीज होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। अब सबसे पहले बात कि उनको पता ही नहीं है कि warm up होता क्या है। काफ़ी ऐसे बच्चे हैं नए, तो वो stretching को ही warm up समझते हैं। तो मैं आपको आज ये क्लियर करने वाला हूँ warm up और stretching दो अलग अलग एक्सरसाइज हैं। तो सबसे पहले जो बच्चे गलती करते हैं जिम के अंदर आके, वो मैं दिखाता हूँ। stretching और warm up दो चीज़ें अलग है, वो आपको मैं आज लाइव दिखाता हूँ। अब ये warm up नहीं है, ये stretching है, ठीक है। कुछ लोग ये अब stretching को ही warm up समझते हैं, कुछ लोग पुशअप करने लगते हैं डायरेक्ट कि नहीं पुशअप मारना ही warm up होता है, या कुछ लोग पुलअप करना स्टार्ट कर देते हैं उसे warm up समझते हैं। तो सबसे पहले आप warm up और stretching में दोनों में डिफरेंस समझो कि warm up क्या है और stretching क्या है। तो मैं अब आपको दिखाता हूं कि जिम में जब आप इंटर करें तो सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि जब आपको ट्रेनर बोले कि आप पाँच से सात मिनट warm up करें, तो warm up की एक्सरसाइज का आपको पता होना है, वो मैं आपको बताता हूं। आप 50 जंपिंग जैक्स कर सकते हैं, 50 जंप्स कर सकते हैं, आप हाई नी कर सकते हैं, पाँच से सात मिनट आप ट्रेडमिल पे रनिंग कर सकते हैं, स्टेप अप कर सकते हैं, स्किपिंग कर सकते हैं, कुछ भी पाँच से सात मिनट आप कर सकते हैं। इसके फायदे बहुत हैं अगर आप बहुत अच्छे से warm up करते हैं। सबसे पहले आपको बॉडी गर्म करना है। बॉडी ठंडे बॉडी को कभी मोड़ना ही नहीं है। जैसे हम लोहे को गर्म करने के बाद ही उसको मोड़, सबसे पहले आप अपनी बॉडी को गर्म करें, उसके बाद आप उसे कहीं भी मोड़ें, आप stretching करें, आप झुकें, वो आपके लिए इजी हो जाएगा मोड़ना। तो सबसे बेस्ट ये है कि आप सबसे पहले पाँच से सात मिनट warm up करें, उसके बाद stretching करें, उसके बाद ही आप मसल ट्रेनिंग पे जाएं। तो ये सबसे बेस्ट तरीका होगा। इसके फायदे ये हैं कि आप इंजरीज से बचोगे। इंजरीज आपकी बॉडी में कभी नहीं होगी अगर आप warm up करते हैं तो पाँच से सात मिनट। तो warm up पे सबसे ज़्यादा ध्यान दें और हमेशा ट्रेनर से पूछें कि सर warm up क्या है और stretching क्या है। तो ऐसी और भी जानकारियां मैं आपको दूंगा, तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करें। Thank you very much.